नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे बंगाल टी ट्वेंटी के आज के दिन के दूसरे मुकाबले की। सीरीज़ का देखा जाए दोस्तों तो ये दसवां मुकाबला है जो यहाँ पे खेला जाएगा team SIB versus team BI के बीच में। तो इस वीडियो के अंदर दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि इन दोनों टीम्स ने लास्ट मैच में कैसा परफॉर्म किया था और उनके परफॉर्मेंस के आधार पर आप लोग आज के मैच में किस प्लेयर को कैप्टन पिक करके चल सकते हो, किस प्लेयर को वाइस कैप्टन पिक करके चल सकते हो। इसके अलावा आपके लिए कौन से प्लेयर बेस्ट रहेंगे स्मॉल लीग के लिए और कौन से प्लेयर आपके लिए बेस्ट रहेंगे ग्रैंड लीग के लिए। लेकिन इसके लिए आपको वीडियो को कंप्लीट वॉच करना पड़ेगा अगर आप लोग इस मुकाबले में विन करना चाहते हो तो, और बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा वीडियो को। बाकी दोस्तों जो भी मेरी फाइनल अपडेट होगी, जो भी मेरी फाइनल टीम होगी आफ्टर लाइनअप या टॉस के बाद, या दोस्तों जो मेरी हंड्रेड परसेंट विनिंग टीम होगी जिस टीम के साथ मैं खुद इन्वेस्टमेंट करूँगा, वो टीम अगर आप लोग चाहते हैं आपको मिले तो उसके लिए आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन कर सकते हो, जहां पर अभी के समय आठ हज़ार से ज़्यादा लोग जुड़ चुके हैं और रोज़ाना यहाँ पर वो दी गई मेरी फ्री टीम का प्रॉफिट उठा रहे हैं। और आप लोग भी अगर हमारे चैनल से जुड़ना चाहो तो आपको हमारे चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट दोनों जगहों पे सबसे पहले नंबर पे मिल जाएगा। तो किसी भी जगह से जाके आप सीधा हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हो और मेरी दी गई टीम का प्रॉफिट उठा सकते हो। तो ये काम दोस्तों ज़रूर कर लेना क्योंकि ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है और आपके लिए बिल्कुल फ्री। तो दोस्तों अब चलते हैं स्कोर कार्ड की ओर, जहाँ पर मैं आपको दोनों टीम से रिलेटेड लास्ट मैच के स्कोर कार्ड एनालिसिस को करके दिखा देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे जो टीम सिलीगुड़ी विकास है वो अपना पिछला मुकाबला भनुका हर्षद से तेईस रनों से जीत के आ रही है। इस मुकाबले में इनकी टीम ने एक सौ तैंतीस रन बनाए थे और इन्होंने अपोनेंट को एक सौ दस ही रन के अंदर जो था वो रोक के रख ली, रख लिया था, वो भी बीस ओवर के अंदर, और नौ विकेट भी गिरा दिए थे। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूँ उनकी बैटिंग परफॉर्मेंस की तो SIB की ओर से आपको ऋषभ अग्रवाल और रिपू शाह ओपन करते हुए दिखेंगे। ऋषभ अग्रवाल ने काफ़ी अच्छी इनिंग खेली पैंतालीस गेंदों पे अड़तालीस रनों की, और रिपू शाह ने भी काफ़ी अच्छा इनका साथ दिया, इन्होंने भी पचास गेंदों पे तिरालीस रन अपनी टीम के लिए बनाए। मिथिलेश दास जो कि अपनी टीम के कैप्टन थे, ये आपको नंबर तीन पे बल्लेबाजी करने के लिए आगे थे। इन्होंने नौ गेंदों पे पंद्रह रन बनाए, इनकी बारी में एक चौका एक छक्का शामिल रहा। आर्यमान सिंह जो कि नंबर चार पर बल्लेबाजी करने आए, इन्होंने दोस्तों दस गेंदों पे तीन रन बनाए। राम ठाकुर ने दोस्तों दो गेंदों पे जीरो रन बनाए। नावांकर घोष ने दोस्तों एक गेंद पे एक रन बनाया। जावेद आलम जो कि इनके विकेट कीपर, इन्होंने दोस्तों दो गेंदों पे चार रन बनाए और हरतिंदर सिंह ने दोस्तों यहाँ पर एक गेंद पे जीरो रन बनाया। तो इनकी ओर से आपके लिए देखिए जो इंपॉर्टेंट बैट्समैन रहने वाले हैं वो यहाँ पे दोस्तों ऋषभ अग्रवाल इंपॉर्टेंट रहेंगे। ईपू शाह को भी आप इंपॉर्टेंट मान सकते हो क्योंकि ये भी अच्छी फॉर्म में है। मिथिलेश दास आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे और ये आपके लिए बॉलिंग भी कराते हैं, और आर्यमान सिंह भी आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। तो ओवरऑल मैं बोलूँ तो उनकी ओर से ये जो चार बैट्समैन मैंने आपको टॉप ऑर्डर पे बताए हैं वो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं क्योंकि ये चारों बैट्समैन अपनी टीम के लिए टॉप ऑर्डर पे बल्लेबाजी करेंगे और अपनी टीम के लिए ज़्यादा से ज़्यादा रन बना पाएंगे। अगर मैं बात करूँ इनकी टीम के बॉलिंग की तो इनकी बॉलिंग भी काफ़ी शानदार रही, नौ विकेट इन्होंने अपोनेंट के गिरा दिए। तो यहाँ पर देखिएगा इनकी ओर से अनिक नंदी ने एक विकेट निकाला जो कि इनके मेन बॉलर हैं। मिथिलेश दास ने भी यहाँ पे दोस्तों चार ओवर की बॉलिंग की, दो विकेट निकाले, इंपॉर्टेंट प्लेयर है। राम ठाकुर ने भी यहाँ पे दो विकेट निकाले और हितेंद्र सिंह ने भी एक विकेट निकाला। इसके अलावा ऋषभ अग्रवाल बॉलिंग भी करा रहे हैं, तो ये आपके लिए काफ़ी अच्छी बात है कि आप इनको कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो। लेकिन सिर्फ दो ही ओवर की बॉलिंग की और हो सकता है कि विकेट भी इन्हें मिल गया था, तो आप चाहो तो शायद अगले मैच में भी अच्छा परफॉर्म कर जाएँ। बाकी विजय शर्मा इनके मेन बॉलर है, चार ओवर की बॉलिंग करके सोलह रन दिए, विकेट निकाला और इन्होंने जो ओवर कराया था वो राम ठाकुर का शेयर ओवर किया था। तो अगर मैं इनके मेन बॉलर्स की बात करूँ तो यहाँ पर अनीक नंदी इनके मेन बॉलर हैं, मिथिलेश दास इनके मेन बॉलर हैं और हरतिंदर सिंह इनके मेन बॉलर हैं। ये तीन जो है वो इनके मेन बॉलर रहने वाले हैं। बाकी राम ठाकुर, ऋषभ अग्रवाल, विजय शर्मा आपस में ओवर शेयर कर सकते हैं। अब बात करूँ इनके दोस्तों में अपोनेंट की, तो दोस्तों ये अपना पिछला मुकाबला हार के आ रहे हैं। इस मुकाबले में इनकी टीम जो थी वो छत्तीस रनों से हार गई थी। इनकी टीम को एक सौ चौवन रन बनाने थे, पर इनकी टीम एक सौ अठारह रनों के अंदर ही ऑल आउट हो गई और दो ओवर भी बाकी रहे। तो काफ़ी ज़्यादा बेकार परफॉर्मेंस इनकी टीम के द्वारा दिया गया। तो अगर मैं बात करूं सबसे पहले इनकी बैटिंग की, तो इनकी ओर से देखिए अग्निवीसर दास और इंद्रजीत औरंग ओपन करने आए। अग्निवीसर अग्निश्वर दास अच्छी इनिंग खेले थे अट्ठाईस गेंद पे चौबीस रनों की, लेकिन अनलकली ये रन आउट हो गए। लेकिन पारी अच्छी खेले थे, अगर ये खेलते तो शायद इनकी टीम जीत जाती। इंद्रजीत औरंग ने काफ़ी बेकार पारी खेली टेस्ट मैच की, चौदह गेंदों पे आठ रनों की। शुभ्रजीत दास जो कि इनके कैप्टन थे, इन्होंने भी काफ़ी ओडीआई पारी खेल दी, उन्नीस गेंदों पे उन्नीस रन बना दिए, दो चौके लगा दिए। अंजनवा शाह ने भी दोस्तों सात गेंदों पे तीन रन बनाए। अरसिन रॉय ने भी दोस्तों यहाँ पे चार गेंदों पे तीन रन बनाए। राघव तिबिरवाला ने काफ़ी अच्छी इनिंग खेली, सत्रह गेंदों पे चौबीस रनों की, इनकी पारी में दो चौके एक छक्के शामिल रहे। सचिन कुमार सिंह दोस्तों यहाँ पे पाँच गेंद पे आठ रन बना पाए। बाबर अली ने दोस्तों यहाँ पे आठ गेंदों पे चौदह रन बनाए और ये इनके विकेट कीपर भी हैं और आप इनका बैटिंग ऑर्डर देख लीजिए कितना नीचे है। इसके अलावा कृष्णेंदु बुमेली ने तीन गेंदों पे पाँच रन बनाए। देवाशीष कुमार दास ने एक भी रन नहीं बनाया और वसीम समद ने भी यहाँ पे दोस्तों एक भी रन नहीं बनाया। तो उनकी ओर से आपके लिए देखिए जो इंपॉर्टेंट बैट्समैन रहेंगे ना वो उनकी टीम की ओर से, वो यहाँ पे आपके लिए अग्नि अग्नि अग्निश्वर दास इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों आपके लिए यहाँ पे सुब्रजीत दास इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। राघव तिबरवाला इनके मेन प्लेयर और बाबर अली को आज शायद प्रमोट किया जाएगा, तो ये इंपॉर्टेंट रहेंगे। अब मैं बात करूँ अगर इनके बॉलिंग की, तो बॉलिंग ठीक ठाक रही, सात विकेट गिरा दिए अपोनेंट के। तो यहाँ पे देखिए अरुण रॉय ने चार ओवर की बॉलिंग की, एक मेडन ओवर कराया पर विकेट नहीं मिले। देवशीष ने दो विकेट निकाले। राघव तिबरवाला इनके मेन बॉलर हैं, सचिन कुमार सिंह इनके मेन बॉलर हैं। चार ओवर की बॉलिंग की, दो विकेट निकाले, एक ओवर मेडन कराया। और वसीम सम्मद इनके सबसे ज़्यादा इकोनॉमिकली हाई बॉलर रहे, चार गेंदों पे सैंतालीस रन दिए, एक भी विकेट नहीं निकाला। तो इनकी ओर से इनके जो ये चार मेन बॉलर हैं वो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। इसके अलावा अगर मैं बैटिंग से बात करूँ और भी कुछ आपके लिए डिफरेंशियल चूज़ कर पाऊँ, तो यहाँ पे आप अंजनवा शाह, ये भी आपके लिए ग्रैंड लीग के लिए काफ़ी बेस्ट प्लेयर हो सकता है। इसके अलावा मुझे और कोई यहाँ पे इंपॉर्टेंट नहीं लगा। तो चलिए अब चलते हैं अपने ऐप की ओर।
तो दोस्तों जब मैंने दोनों टीम्स का स्कोर कार्ड देखा तो मुझे यही लगा कि यहाँ पे SIB की टीम एक स्ट्रॉन्ग टीम है, तो इसके विन करने के चांसेस इस मुकाबले में मुझे लगता है कि सेवेंटी टू एट्टी परसेंट रहेंगे और BI के चांसेस ओनली ट्वेंटी परसेंट रहने वाले हैं, क्योंकि इनका बैटिंग काफ़ी ज़्यादा वीक है। और अगर SIB की टीम पहले बॉलिंग करे तो आप समझ सकते हैं कि SIB confirm है, ये मैच जीत जाएगी। तो विकेट कीपिंग की मैं बात करूं तो इनकी ओर से चार ऑप्शन आपको देखने को मिलेंगे, C Singh, P Ghosh, B Ali, J Alam. तो इन चारों में आपके लिए बी अली ही इंपॉर्टेंट रहेंगे। एक तो इनकी टीम का बैटिंग ऑर्डर काफ़ी कमज़ोर है, तो इनका बैटिंग ऑर्डर नीचे होने के बावजूद भी इनको बैटिंग का मौका मिल जाएगा और ये एक अच्छा बैट्समैन है, काफ़ी अच्छी इनिंग खेल सकता है। इसके अलावा ये आपको विकेट कीपिंग से भी पॉइंट देगा। बाकी जे आलम का बैटिंग ऑर्डर नीचे है, उनकी टीम के पास जो बैट्समैन है वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, तो हो सकता है कि इनको बैटिंग ना मिले और मिलेगी भी तो ज़्यादा से ज़्यादा काफ़ी कम रन इनको बनाने के लिए मिलेंगे। तो इसी कारण से यहाँ पर मैं इनको पिक नहीं करूँगा, मैं अपनी टीम में बी अली को as a wicket keeper pick करके चलूँगा। बैटिंग सेक्शन की मैं बात करूँ तो यहाँ पे दोस्तों ईपू साहब आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। लास्ट मैच में मैंने आपको बताया था किस तरीके की पारी खेल के आ रहा है ये। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आर अग्रवाल इंपॉर्टेंट रहेंगे। बैटिंग प्लस बॉलिंग टीम ज़रूरी नहीं इनसे बॉलिंग कराए, पर अगर किसी बॉलर का दिन बेकार रहा तो इनको दो ओवर या तीन ओवर की बॉलिंग दी जा सकती है और ये अच्छा परफॉर्म भी करके जा सकते हो। लास्ट प्लेयर आपको और पिक करना है तो आप यहाँ पे आर ठाकुर को पिक कर सकते हो, क्योंकि ये भी आपको बैटिंग प्लस बॉलिंग देने वाले हैं। तो हमारे जो तीन मेन बैट्समैन थे वो यहाँ पर हमने पिक कर लिए। इनके अलावा मैंने और भी ऑप्शन यहाँ पर देखे, वो मुझे कोई भी ऑप्शन इतना इंपॉर्टेंट नहीं लगा स्मॉल लीग के लिए नज़रिए से और यहाँ पे ग्रांड लीग के नज़रिए से। अब बात करें दोस्तों ऑलराउंडर सेक्शन की, तो यहाँ पे आर तिबिरवाला आपके लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों कराएंगे और अपनी टीम के मेन बॉलर है। अरियन रॉय आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ये भी अपनी टीम के लिए बैटिंग प्लस बॉलिंग करके देने वाले हैं, इसी कारण से इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा दोस्तों मैंने यहाँ पे अपनी टीम में पिक करके रखूँगा हितेंद्र सिंह को। प्रॉपर चार ओवर की बॉलिंग का स्पेल आपको देखने को मिलेगा और पहले मैच में काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया था। और ए नंदी ने भी पहले मैच में तीन विकेट निकाले थे और ये भी काफ़ी अच्छे परफॉर्म कर सकते हैं और ये भी आपको डेथ ओवर के अंदर बॉलिंग कराते हुए नजर आ जाएंगे। तो यहाँ पे जो चार मेन ऑलराउंडर्स थे मैंने उनको अपनी टीम में दोस्तों पिक करके रख लिया है। बॉलिंग की अगर मैं बात करूँ दोस्तों तो मैंने अपनी टीम में देवशीष कुमार दास को रखा है, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट चॉइस हो सकते हैं। इसके अलावा मैंने दोस्तों यहाँ पे मिथिलेश दास को रखा है, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट चॉइस हो सकते हैं। और लास्ट पिक मेरी यहाँ पे दोस्तों एस कुमार सिंह की रहेगी। और दो ऑप्शन और आपके पास निकल के आएंगे। समत लास्ट मैच में काफ़ी ज़्यादा इकॉनमी इनकी हाई रही थी, अपनी टीम के लिए सबसे ज़्यादा रन इन्होंने ही खाए थे। इसके अलावा आप चाहो तो बी शर्मा को यहाँ पर एज अ बॉलर सेलेक्ट कर सकते हो, जिन्होंने प्रॉपर चार ओवर की बॉलिंग की थी पर इनको विकेट नहीं मिला था। तो हमारी दोस्तों जो टीम है वो यहाँ पे रेडी हो चुकी है। मैंने अपनी टीम में दोस्तों छः प्लेयर रखे हैं SIB के और पाँच प्लेयर मैंने यहाँ पे रखे हैं टीम BI के। कॉम्बिनेशन की अगर बात की जाए दोस्तों तो मैंने अपनी टीम में वन विकेट कीपर Three batsman, four allrounders, three bowlers का कॉम्बिनेशन तैयार किया है। टीम रिव्यू की मैं बात करूं दोस्तों तो मैंने विकेट कीपिंग सेक्शन से बी अली को एज अ विकेट कीपर अपनी टीम में पिक करके रखा है। बैटिंग ऑर्डर काफ़ी ज़्यादा नीचे, नंबर छः या सात के आसपास है, लेकिन इनके टीम का जो टॉप ऑर्डर है वो काफ़ी ज़्यादा वीक है, तो यहाँ पर इनके बैटिंग आने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा रहेंगे। इसी कारण से मैंने इनको अपनी टीम में पिक करके रखा है। इसके अलावा दोस्तों ये आपको अपनी टीम के लिए विकेट कीपिंग भी करके देने वाले हैं। बैटिंग सेक्शन से मैंने आर अग्रवाल को रखा है। लास्ट मैच में इन्होंने बयालीस रन या अड़तालीस रन बनाए थे और दो ओवर की बॉलिंग करके ये विकेट भी अपनी टीम के लिए निकाला था, इसीलिए इंपॉर्टेंट है। राम ठाकुर नंबर चार या पाँच पे बल्लेबाजी करेंगे। लास्ट मैच में प्रॉपर तीन ओवर की बॉलिंग भी की और दो विकेट इन्होंने अपनी टीम के लिए निकाले हैं। इप्पू साकी में बात करूँ, ये भी लास्ट मैच में काफ़ी अच्छा परफॉर्म किए थे, ओपन करने आए थे और इन्होंने भी बयालीस रन बनाए थे, तो ये भी काफ़ी शानदार प्लेयर रहने वाला है। अनिल रॉय की मैं बात करूँ, नंबर पाँच या छः के आसपास आपको बल्लेबाजी करके देंगे। लास्ट मैच में प्रॉपर चार ओवर की बॉलिंग की, एक ओवर मेडन भी कराया, इंपॉर्टेंट है। आदित्य वाला भी आपको मिडल ऑर्डर के अंदर बल्लेबाजी करते हुए नजर आ जाएंगे और ये भी आपको चार ओवर की प्रॉपर बॉलिंग करके देंगे। हितेंद्र सिंह इनके मेन बॉलर हैं अपनी टीम के लिए और ये भी आपको चार ओवर की बॉलिंग करके दे सकते हैं। अनिक नंदी की बात की जाए तो इन्होंने पहले ही मैच में दोस्तों तीन विकेट निकाल लिए थे और लास्ट मैच में भी ये एक विकेट निकाल कर आ रहे हैं और ये सबसे बड़ी बात, डेथ ओवर के अंदर भी बॉलिंग करा सकते हैं, तो इसीलिए आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। बॉलिंग की मैं बात करूँ, मैंने दोस्तों यहाँ पे देवशीष कुमार दास को रखा है जो कि प्रॉपर चार ओवर की बॉलिंग करके देंगे। एस कुमार सिंह को रखा है, ये भी प्रॉपर चार ओवर की बॉलिंग करके देंगे और यहाँ पर मैंने एम दास को रखा है, प्रॉपर चार ओवर की बॉलिंग करके देगा और आपको विकेट भी निकाल कर यहाँ पे दे सकता है। तो अब बात की जाए दोस्तों अपनी इस टीम में मैं किस प्लेयर को एज अ कैप्टन और किस प्लेयर को मैं एज अ वाइस कैप्टन बनाऊँ, तो देखिए अगर आज भी ऋषभ अग्रवाल बैटिंग और बॉलिंग कराएंगे तो इनसे बेस्ट चॉइस कैप्टन के लिए कोई भी नहीं रहेगी। क्यों नहीं रहेगी? क्योंकि इनकी टीम भी स्ट्रांग है, बैट्समैन भी काफ़ी अच्छा है। और वाइस कैप्टन यहाँ पर मैं दोस्तों अपनी टीम में आर तिब्रवाल को बनाऊंगा। आप चाहें तो यहाँ पे अपनी टीम में वाइस कैप्टन किसको बना सकते हैं, यहाँ पे मिथिलेश दास को। क्यों बना सकते हैं? क्योंकि लास्ट मैच में आप देखिए बंदे ने कैसा परफॉर्म किया था। तो यहाँ पे देखिए जो सेफ ऑप्शन है आपके पास तिब्रवाला की और ए नंदी की है, ये आपके लिए सेफ ऑप्शन है कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए। लेकिन मेरे कैप्टन यहाँ पे रहने वाले हैं R Agarwal, vice captain Mithilesh Das. Reason मैंने आपको बता दी है क्यों मैंने इनको कैप्टन या वाइस कैप्टन बनाया है। तो एक बार आप लोग हमारी इस टीम का स्क्रीनशॉट ले लें, इसका प्रीव्यू ले लें और जहाँ पर भी आपका इन्वेस्टमेंट हो वहाँ पर जाकर आप लोग हमारी इस टीम का यूज़ कर सकते हैं। इसी सेम टीम के साथ दोस्तों मैं स्मॉल लीग कॉन्टेस्ट ज्वाइन करूँगा और इसी सेम टीम के साथ दोस्तों मैं ग्रैंड लीग कॉन्टेस्ट भी ज्वाइन करूँगा। बाकी दोस्तों अगर मेरी इस टीम से कोई भी प्लेयर नहीं खेलता है तो जो मेरी फाइनल अपडेट होगी, जो मेरी फाइनल टीम होगी, वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी, जहां पर अभी के समय दोस्तों आठ हज़ार से ज़्यादा लोग ऑलरेडी जुड़ चुके हैं और रोज़ाना यहाँ पर वो दी गई मेरी फ्री टीम का प्रॉफिट उठा रहे हैं। और आप लोग भी अगर हमारे चैनल से जुड़ना चाहते हो, मेरी हंड्रेड परसेंट विनिंग टीम पाना चाहते हो, तो आपको हमारे चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट दोनों जगहों पे सबसे पहले नंबर पे मिल जाएगा। तो किसी भी जगह से जाके आप सीधा हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हो और मेरी दी गई टीम का प्रॉफिट उठा सकते हो। तो ये काम दोस्तों ज़रूर कर लेना क्योंकि ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है।
और आपके लिए बिल्कुल फ्री। बाकी अगर आपको वीडियो इंपॉर्टेंट लगे तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर देना। चैनल पर पहली बार आए हो तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन ज़रूर ऑल पे प्रेस कर लेना ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है और आपके लिए बिल्कुल फ्री है, तो ज़रूर दोस्तों ये काम भी कर लीजिएगा। तो मिलेंगे दोस्तों आप सभी लोगों से जल्द ही नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप लोग जहाँ भी रहें सुरक्षित रहें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। जितने भी मैचेस हों, जहाँ भी आपका इन्वेस्टमेंट हो, ऑलवेज विन करें हमारे टीम मैनेजमेंट से, हमारे टीम कॉम्बिनेशन से। तो मिलेंगे दोस्तों आप सभी लोगों से जल्द ही नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।